नमस्कार, VKBNews की सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कोरोना की रफ्तार तेज है, संक्रमितों की संख्या बढ़ती ही जा रही है। अब सुर कोकिला और भारत रत्न लता मंगेशकर भी कोरोना संक्रमित हो गई है। वहीं नासिक जिले में दिन दहाड़े लड़की को किडनैप करने का मामला सामने आते ही महाराष्ट्र बीजेपी नेता चित्रा वाघ ने राज्य सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि लड़कियों से छेड़खानी की वारदातें आम होती जा रही है। तो परमबीर सिंह के खिलाफ लगाए गए आरोपों में जांच में हो रही देरी से नाराज पुलिस इंस्पेक्टर अनूप डांगे ने सी I D के सामने दोबारा बयान दर्ज कराने से इनकार कर दिया है। इसी बीच बॉम्बे हाईकोर्ट ने टीकाकरण से संबंध मामले पर संज्ञान लेते हुए कहा कि टीकाकरण एक तरह से कोरोना से लड़ने का हथियार है। जिन्होंने कोरोना का टीका नहीं लगाया है उन्हें पास कोरोना से मुकाबला करने के लिए टीका रूपी ढाल नहीं है। उधर राज्य में कोरोना संक्रमित पुलिस वालों की एक संख्या एक हजार के पास पहुंच गई है। कर्मचारियों के अलावा कई I P S समेत तीन सौ सोलह अधिकारी भी कोरोना संक्रमण की चपेट में हैं। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
सुर कोकिला और भारत रत्न लता मंगेशकर भी कोरोना संक्रमित हो गई हैं। रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद उन्हें मुंबई के अस्पताल में भर्ती किया गया है। उनके परिवार के सदस्यों ने बताया कि बयानबे वर्षीय गायिका को दक्षिण मुंबई में अपने घर के करीब ब्रीच कैंडी अस्पताल के आई सी यू में भर्ती करवाया गया है। उनमें हल्के लक्षण हैं और उनकी हालत स्थिर बताई गई है। वरिष्ठ डॉक्टरों की टीम उनका इलाज कर रही है। उनकी उम्र को देखते हुए एहतियातन उन्हें आई सी यू में रखा गया है। लता मंगेशकर की भांजी रचना ने इस खबर की पुष्टि की। उन्होंने प्रशंसकों से अपील की कि दीदी के लिए वो दुआएं करें। रचना ने बताया कि वह अभी ठीक है। इससे पहले नवंबर दो हज़ार उन्नीस में लता मंगेशकर को अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। उस वक्त उन्हें छाती में वायरल संक्रमण हो गया था, जिसकी वजह से उन्हें सांस लेने में तकलीफ हो रही थी। संक्रमण से ठीक होने के बाद वह घर लौटी थी। उन्नीस सौ उनतीस में पैदा हुई लता मंगेशकर को देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से भी नवाजा जा चुका है। वह भारतीय सिनेमा की महान गायिकाओं में से एक है। उन्हें स्वर कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। लता मंगेशकर को पद्म भूषण, पद्म विभूषण और दादा साहेब फाल्के अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है।
नासिक जिले में दिन दहाड़े लड़की को किडनैप करने का मामला सामने आते ही महाराष्ट्र बी जे पी नेता चित्रा वाघ ने राज्य सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि लड़कियों से छेड़खानी की वारदातें आम होती जा रही हैं। राज्य में तकरीबन पच्चीस हजार महिलाएं और लड़कियां गायब हैं। आखिर महाराष्ट्र में चल क्या रहा है? उन्होंने महाविकास आघाड़ी पर तंज कसते हुए कहा कि पहले पुलिस कमिश्नर गायब हुए, उसके बाद गृह मंत्री गायब हुए और अब मुख्यमंत्री भी गायब हैं। उन्होंने यह भी सवाल उठाया कि आखिर नासिक शहर में महिलाओं के प्रति बढ़ रहे अपराधों पर अंकुश कब लगेगा। बता दें कि नासिक के मार्केट यार्ड परिसर में पुलिस स्टेशन के पास एक युवती को अपहरण का प्रयास किया गया। लड़की अपने काका के साथ पैदल जा रही थी। इसी दौरान दो युवकों ने उसके साथ छेड़खानी शुरू कर दी। जब लड़की ने इसका विरोध किया तो उन्होंने उसे किडनैप करने का प्रयास किया। लड़की के काका ने भी युवकों की हरकत का पुरजोर विरोध किया। इस दौरान पीड़ित लड़की ने मदद के लिए गुहार लगाना शुरू कर दिया। तभी कुछ दूरी पर मौजूद पुलिस वालों ने फौरन घटनास्थल पर पहुंचकर दोनों युवकों को हिरासत में लिया। चित्रा वाघ ने कहा कि अधिवेशन में भी नासिक जिले की घटनाओं को जोर शोर से उठाया गया था। अभी भी शहर में आपराधिक घटनाओं में कोई खास कमी नहीं आई है। आखिर पुलिस विभाग कर क्या रहा है? मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह के खिलाफ लगाए गए आरोपों की जांच में हो रही देरी से नाराज पुलिस इंस्पेक्टर अनूप डांगे ने सी I D के सामने दोबारा बयान दर्ज करवाने से इनकार कर दिया। याद रहे कि डांगे ने जांच में देरी को लेकर गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल से भी शिकायत की थी। वलसे पाटिल को पत्र भेजकर डांगे ने कहा था कि सिंह के खिलाफ भ्रष्टाचार और अवैध आदेशों की शिकायत के नौ महीने बाद भी जांच में कोई प्रगति नहीं हुई, इसीलिए इसकी जांच केंद्रीय जांच ब्यूरो को सौंप दी जाए। इसके बाद जांच सी I D को सौंप दी गई। डांगे सी I D के नई मुंबई स्थित ऑफिस पहुंचे तो जांच अधिकारी ने उन्हें एक बार फिर अपना बयान दर्ज करवाने के लिए कहा, लेकिन नाराज डांगे ने इससे इनकार कर दिया। डांगे ने कहा कि वो पहले ही दो बार बयान दर्ज करवा चुके हैं। ऐसे में सी I D को उनके पहले दिए बयान के आधार पर एफ I R दर्ज कर छानबीन शुरू करनी चाहिए। बिना एफ I R बार बार बयान दर्ज करवाने का कोई मतलब नहीं। डांगे का आरोप है कि सिंह ने उन्हें मुंबई के गांव देवी पुलिस स्टेशन में तैनाती के दौरान एक पब मालिक के खिलाफ कार्रवाई करने से रोका था। साथ ही झूठे आरोप लगाकर उन्हें बाद में निलंबित कर दिया था। डांगे का यह भी दावा है कि सिंह ने बहाली के लिए अपने एक करीबी के जरिए उनसे मोटी रकम घूस के तौर पर मांगी थी। बॉम्बे हाईकोर्ट ने टीकाकरण से संबद्ध मामले पर संज्ञान लेते हुए कहा कि टीकाकरण एक तरह से कोरोना से लड़ने का हथियार है। जिन्होंने कोरोना का टीका नहीं लिया है उनके पास कोरोना से मुकाबला करने के लिए टीका रूपी ढाल नहीं है। एक जनहित याचिका में मांग की गई थी कि राज्य सरकार के उस नीतिगत निर्णय को रद्द कर दिया जाए जिसके तहत कोरोना का दोनों टीका लेने वाले लोगों को ही लोकल ट्रेन से यात्रा की इजाजत दी गई है।
सामाजिक कार्यकर्ता फिरोज मीठी बोरवाला व अन्य ने इस विषय पर जनहित याचिका दायर की है। याचिका में सरकार के निर्णय भेदभावपूर्ण व मौलिक अधिकारों का हनन बताया गया है। मुख्य न्यायाधीश दीपांकर दत्ता व न्यायमूर्ति एम एस कर्णिक की खंडपीठ ने कहा कि याचिकाकर्ता पहले यह साबित करे कि सरकार का निर्णय मनमानी पूर्ण व अतार्किक है। जब कोर्ट को यह विश्वास होगा कि सरकार की नीति अतार्किक है तो ही हम इस मसले पर हस्तक्षेप करेंगे, क्योंकि टीकाकरण एक तरह से कोरोना से लड़ने का हथियार है। हालांकि किसी ने यह नहीं कहा कि जिसने टीका ले लिया है उसे कोरोना नहीं होगा। बहुत सुरक्षित ढंग से रहने वाले लोग भी कोरोना की चपेट में आ रहे हैं। अगली अगुवाई सत्रह जनवरी दो हज़ार बाईस को है। मुंबई समेत राज्य भर में बड़ी संख्या में पुलिस वाले कोरोना संक्रमण की चपेट में आ रहे हैं। राज्य में कोरोना संक्रमित पुलिस वालों की संख्या एक हज़ार के पार पहुंच गई है। कर्मचारियों के अलावा कई I P S समेत तीन सौ सोलह अधिकारी भी कोरोना संक्रमण की चपेट में हैं। मुंबई में पिछले दो दिनों में एक सौ चौदह पुलिस कर्मचारी और अधिकारी कोरोना संक्रमित पाए जा चुके हैं। आंकड़ों के अनुसार कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर की चपेट में राज्य के एक हजार उनचालीस पुलिसकर्मी आ चुके हैं। हालांकि इनमें से संक्रमण के दो सौ छिहत्तर मामले पिछले चौबीस घंटों में सामने आए। खतरे को देखते हुए राज्य के गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल ने पहले से पचपन साल से ज्यादा आयु वाले पुलिसकर्मियों को घर से काम करने के निर्देश दे दिए हैं। कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर के दौरान मुंबई में दो पुलिसकर्मियों ने अपनी जान गंवाई। महानगर में कोरोना संक्रमण से अब तक एक सौ पच्चीस पुलिस वालों की जान जा चुकी है। फिलहाल राज्य सरकार ने कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए कई पाबंदियों का ऐलान किया है। इन पाबंदियों को लागू करने की जिम्मेदारी पुलिस वालों पर ही है। ऐसे में पुलिस वालों को कानून व्यवस्था और नियमों का पालन करवाने के लिए पुलिस वालों को मोर्चा संभालना पड़ता है। भीड़भाड़ को नियंत्रित करने के दौरान कई लोगों की लापरवाही पुलिस वालों पर भारी पड़ती है।
कोरोना के डर के साए में जी रहे लोगों के लिए राहत भरी खबर है। एक शोध में यह बात सामने आई है कि कोरोना से बचाव के लिए टीकाकरण मजबूत कवच है। तीसरी लहर में भी यह कारगर साबित हो रहा है। वहीं कोरोना के बढ़ते मामले के मद्देनजर पीएम मोदी कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक कर रहे हैं। तो C B S E term one की परीक्षा खत्म होने के बाद से ही स्टूडेंट्स रिजल्ट दो हज़ार बाईस डेट को लेकर परेशान है, लेकिन अभी तक बोर्ड ने यह स्पष्ट नहीं किया है कि टर्म वन का रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। इसी बीच खबर है कि देश में दुश्मनों पर कर बरपाने वाला पाँच सौ किलोग्राम जी पी बम मध्य प्रदेश के जबलपुर में बनेगा। यह देश का सबसे बड़ा बम होगा। वहीं लखनऊ के गोसाईगंज में समाजवादी पार्टी द्वारा भगवान परशुराम के मंदिर के सामने लगाया गया अड़सठ फीट ऊंचा फारसा गिर गया है।
इसे लेकर राजनीतिक तंज कसे जाने लगे हैं। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
दिल्ली स्थित अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान के शोध में यह बात सामने आई कि कोरोना से बचाव के लिए टीकाकरण मजबूत कवच है। टीके की दोनों डोज लेने वाले स्वास्थ्यकर्मी कोरोना की दूसरी लहर में डेल्टा जैसे घातक स्ट्रेन के संक्रमण से बचे रहे। तीसरी लहर में भी टीकाकरण सुरक्षा का मजबूत कवच साबित हो रहा है। विशेषज्ञों का कहना है कि पहले हुआ संक्रमण व टीकाकरण तीसरी लहर को घातक होने से बचा रहा है। काफी संख्या में लोग संक्रमित हो रहे हैं, लेकिन इनमें से काफी कम संख्या में मरीजों को अस्पताल पहुंचना पड़ रहा है। टीके की दोनों डोज लेने वाले गंभीर रूप से बीमार नहीं पड़ रहे। इस तरह से टीकाकरण अपने मकसद में सफल हो रहा है। इस अभियान को आगे बढ़ाते हुए किशोरों का टीकाकरण शुरू किया गया है। इसे लेकर किशोर और उनके अभिभावक उत्साहित हैं। गौरतलब है कि टीके की दूसरी डोज मिले नौ माह हो गया है और मधुमेह, ब्लड प्रेशर या किसी अन्य गंभीर बीमारी से बुजुर्ग पीड़ित हैं तो उन्हें सतर्कता डोज देने से इनकार नहीं किया जाएगा। सभी पात्र लोगों को इस अभियान को सफल बनाने में अपना योगदान देना चाहिए। बिना किसी हिचक के उन्हें सतर्कता डोज के लिए आगे आना चाहिए। साथ ही टीकाकरण से रह गए लोगों को अविलंब टीकाकरण केंद्र पहुंचना चाहिए। देश में कोरोना महामारी का प्रसार खतरनाक तरीके से बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे में केंद्र सरकार से लेकर राज्य सरकार मौजूदा स्थिति को देखते हुए नए दिशा निर्देश जारी कर रहे हैं। शादी से लेकर अंतिम संस्कार तक लोगों की संख्या सीमित की जा रही है। इस बीच संसद से जुड़ी जानकारी सामने आई कि यहां चार सौ कर्मचारी कोरोना संक्रमण के शिकार हो गए हैं, जिसके चलते बजट सत्र के संचालन को लेकर अब मुश्किलें बढ़ गई हैं। कोरोना के बढ़ते मामलों के मद्देनजर पीएम मोदी कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक कर रहे हैं। नई दिल्ली में चौबीस घंटे के भीतर कोरोना वायरस के उन्नीस हजार एक सौ छियासठ नए मामले सामने आए। प्रदेश में अब संक्रमण दर पच्चीस फीसदी पर पहुंच चुका है। रिपोर्ट के मुताबिक टेस्ट करवाने वाला हर चौथा व्यक्ति संक्रमित पाया जा रहा है। दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने दिल्ली में सभी प्राइवेट दफ्तर बंद करने के आदेश दिए हैं। सभी कर्मचारियों को वर्क फ्रॉम होम के आदेश दिए गए। उधर हरिद्वार जिला प्रशासन ने चौदह जनवरी को मकर संक्रांति पर श्रद्धालुओं के स्नान करने पर भी प्रतिबंध लगाया है। हर की पौड़ी पर भी प्रवेश प्रतिबंध किया गया है। चौदह जनवरी को रात दस बजे से सुबह छह बजे तक नाइट कर्फ्यू लागू रहेगा। इस बीच भाजपा नेता एवं उत्तर प्रदेश के प्रभारी और पूर्व केंद्रीय कृषि मंत्री राधा मोहन सिंह कोरोना संक्रमित हो गए हैं। सीबीएसई टर्म वन की परीक्षा खत्म होने के बाद से ही स्टूडेंट्स रिजल्ट दो हज़ार बाईस डेट को लेकर परेशान है। दसवीं बारहवीं परीक्षा देने वाले छात्र जानना चाहते हैं कि आखिर नतीजे कब घोषित किए जाएंगे।
वहीं इस संबंध में सी बी एस ई बोर्ड की ओर से भी कोई जानकारी नहीं दी गई है। हालांकि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड टर्म वन रिजल्ट के संबंध में एक आधिकारिक बयान में पहले कहा गया था कि परिणाम प्राप्त अंकों के रूप में घोषित किए जाएंगे। ये परिणाम पास, कंपार्टमेंट या रिपीट श्रेणी के मार्क नहीं होंगे। इसके साथ ही ये भी कहा गया था कि कक्षा दसवीं, बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं का अंतिम परिणाम टर्म दो परीक्षा के बाद घोषित किया जाएगा। लेकिन अभी तक बोर्ड ने यह स्पष्ट नहीं किया है कि टर्म वन का रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। वहीं तमाम मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सी बी एस ई बोर्ड दसवीं और बारहवीं कक्षा के लिए टर्म वन रिजल्ट के नतीजे किसी भी वक्त घोषित कर सकती है। रिजल्ट चेक करने के लिए उम्मीदवारों को सी बी एस ई की आधिकारिक website C B S E dot gov dot in पर लॉग इन करना होगा। इसके बाद फिर उम्मीदवारों को होम पेज पर C B S E term one कक्षा दस परिणाम दो हज़ार बाईस या C B S E term one कक्षा बारह परिणाम दो हज़ार बाईस के लिंक पर क्लिक करना होगा। इसके बाद फिर उम्मीदवारों को आवश्यक क्रेडेंशियल दर्ज करना होगा। अब परिणाम स्क्रीन पर प्रदर्शित होंगे। देश के दुश्मनों पर कहर बरपाने वाला पाँच सौ किलोग्राम जी पी बम मध्य प्रदेश के जबलपुर में बनेगा। यहाँ की आयुध निर्माणी खमरिया में बनने वाला यह देश का सबसे बड़ा बम होगा। यह पाकिस्तान के किसी भी एयरपोर्ट को सिंगल अटैक में नेस्तानाबूद करने की ताकत रखता है। इतना ही नहीं, चीन की बुलेट ट्रेन भी इसके निशाने पर आ सकेगी। Defence Research and Development Organisation यानी डी आर डी ओ ने पिछले कई साल इस बम पर अनुसंधान किया था। बीते साल टेस्टिंग में आए नतीजों के बाद इसके प्रोडक्शन को हरी झंडी दी गई। इसकी फिलिंग का काम आयुध निर्माणी खमरिया में ही होगा। डी आर डी ओ की टीम इस काम की देखरेख के लिए खमरिया पहुंची है। फैक्ट्री के सेक्शन एफ सिक्स में दो बमों की फिलिंग शुरू हो गई है। विशेषज्ञों का कहना है कि इस बम के सिंगल इस्तेमाल से पूरे एयरपोर्ट को उड़ाया जा सकता है। रेलवे ट्रैक, बड़े ब्रिज भी इससे ध्वस्त किए जा सकेंगे। जानकारों का कहना है कि बम तैयार करने में जिस तकनीक का इस्तेमाल किया गया, उससे यह बंकर्स पर मुसीबत बनकर फटेगा। डी आर डी ओ ने इस बम को कई हिस्सों में डेवलप किया है। एक बम में पंद्रह मिमी के दस हजार तीन सौ गोले स्टील के होंगे। विस्फोट के बाद हर एक गोला पचास मीटर तक टारगेट करेगा। खास बात यह है कि एक गोला बारह एम एम की स्टील प्लेट को भी भेद सकेगा। पाँच सौ किलोग्राम वजनी बम की लंबाई एक दशमलव नौ मीटर है। बम को इस तरह से डिजाइन किया गया है जिससे इन्हें जगुआर और सुखोई तीस पर अपलोड किया जा सके। समाजवादी पार्टी ने लखनऊ के गोसाईगंज के महुरा कला गांव में पूर्वांचल एक्सप्रेस वे के समीप भगवान परशुराम के मंदिर के सामने अड़सठ फुट ऊंचा फरसा लगवाया था। सुल्तानपुर के लंभुआ से पूर्व विधायक संतोष पांडे ने परशुराम मंदिर के सामने इस फरसे को स्थापित करवाया था। इसका गत दो जनवरी को सपा प्रमुख व पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने पूजा अर्चना की थी। रविवार रात फरसा गिरने की जानकारी होने पर ग्रामीणों ने इसकी तस्वीरों को सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया।
ग्रामीणों का कहना था कि ये फरसा अगर दिन में गिरता तो शायद कोई बड़ा हादसा हो जाता। वहीं यूपी के डिप्टी सी एम केशव प्रसाद ने अखिलेश यादव पर निशाना साधते हुए कहा कि भगवान परशुराम अखिलेश यादव और उनकी पार्टी से नाराज हैं। फरसा गिर गया, हालांकि यह उन पर नहीं गिरा। बीजेपी ने सपा पर हमला करते हुए यह ट्वीट किया कि सपा के खोखले दावों की पोल खुल रहा है। भगवान परशुराम के फरसे में भ्रष्टाचार किया गया, ये नई नहीं, ये वही सपा है। वहीं बीजेपी प्रवक्ता राकेश त्रिपाठी ने कहा कि सपा चुनावी हिंदू बनी है। इस फरसे के गिरने से सपा का भ्रष्टाचार सामने आ गया है। इसी फरसे से बीजेपी का नाश हो जाएगा। उधर यूपी के कानून मंत्री ब्रजेश पाठक ने कहा कि भगवान परशुराम का फरसा गिरना सपा के लिए अपशकुन है। भगवान परशुराम सपा से कुपित हो गए हैं।
दुनिया में पहली बार किसी इंसान की जान बचाने के लिए डॉक्टरों ने अंतिम प्रयास के रूप में सुअर का हार्ट ट्रांसप्लांट किया है। इस अद्भुत सर्जरी के तीन दिन बाद वह बहुत अच्छा महसूस कर रहा है। तो दूसरी तरफ वैज्ञानिकों का कहना है कि वह दिन दूर नहीं जब इंसान एक सौ तीस साल तक जिंदा रहेगा। इसी बीच उत्तर कोरिया ने एक सप्ताह के भीतर दूसरी बार बैलिस्टिक मिसाइल का टेस्ट किया है, जिससे जापान और दक्षिण कोरिया की चिंता बढ़ गई है। तो उधर चीनी कंपनियों की मुसीबत आने वाले दिनों में बढ़ सकती है, क्योंकि भारत की कई जांच एजेंसियां चीनी टेक कंपनियों के खिलाफ जांच कर रही है। वहीं भारत के लिए गर्व की बात है कि दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस पर वर्ल्ड हेरिटेज के निदेशक ने भारत के स्थायी प्रतिनिधिमंडल को यह सूचित किया है कि वह यूनेस्को की वेबसाइट पर भारत के विश्व धरोहर स्थलों के हिंदी विवरण प्रकाशित करेगा। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
दुनिया में पहली बार अमेरिका के मैरीलैंड हॉस्पिटल में एक इंसान की जान बचाने के लिए डॉक्टरों ने अंतिम प्रयास के रूप में सुअर का हार्ट ट्रांसप्लांट किया। अस्पताल ने बताया कि जिन मरीज को यह सुअर का हार्ट लगाया गया अस्पताल ने बताया कि जिस मरीज को यह सुअर का हार्ट लगाया गया वह इस अद्भुत सर्जरी के तीन दिन बाद बहुत अच्छा महसूस कर रहा है। हालांकि सफलता के बाद भी अभी यह कहना जल्दबाजी होगा कि यह काम करेगा या नहीं। इस ऑपरेशन में लंबे समय से इंसान के अंदर जानवरों के अंग प्रत्यारोपित करने के लिए चल रहे प्रयास की दिशा में डॉक्टर एक कदम आगे बढ़ गए हैं। मैरीलैंड मेडिकल सेंटर के डॉक्टरों ने कहा कि यह ट्रांसप्लांट दिखाता है कि एक जेनेटिकली मॉडिफाइड पशु का हार्ट इंसान के शरीर में काम कर सकता है, वह भी तुरंत खारिज किए बिना। इस मरीज का नाम डेविड बेनेट है और उसकी उम्र सत्तावन साल है। मरीज डेविड को यह बताया गया कि उनके अंदर सुअर का हार्ट लगाया गया है। दुनिया में प्रत्यारोपण के लिए मानव अंगों की भारी कमी है। इसी वजह से वैज्ञानिक अब पशुओं के अंग इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं। पिछले साल ही अमेरिका में तीन हज़ार आठ सौ हार्ट ट्रांसप्लांट किए गए थे, जो अपने आप में रिकॉर्ड है।
आमतौर पर इंसान साठ साल तक कमाने के बाद रिटायरमेंट का आनंद लेना चाहता है, लेकिन अब वैज्ञानिकों का कहना है कि वह दिन दूर नहीं जब इंसान एक सौ तीस साल तक जिंदा रहेगा। वैज्ञानिकों ने कहा कि ऐसा अस्सी साल में होने जा रहा है। कनाडा के एच ई सी मॉन्ट्रियल के वैज्ञानिकों का सुझाव है कि सदी के अंत तक इंसान एक सौ अस्सी साल तक जिंदा रह सकता है। यहां तक कि साल इक्कीस सौ तक दुनिया के सबसे ज्यादा उम्र तक जीने वाले इंसान का रिकॉर्ड टूट सकता है। वर्तमान समय में सबसे ज्यादा उम्र वाले इंसान का रिकॉर्ड फ्रांसीसी महिला जीन कॉलमेंट के नाम है, जिनका वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में एक सौ बाईस साल की उम्र में निधन हुआ था। इसके अलावा दुनिया में ऐसे एक दर्जन लोग हैं जो एक सौ दस साल से ज्यादा उम्र तक जिंदा रहे हैं। लंबे जीवन पर नजर रखने वाले अंतर्राष्ट्रीय डेटाबेस के मुताबिक पचास साल की उम्र तक के लोगों के मरने का खतरा ज्यादा बढ़ता जा रहा है, लेकिन अस्सी साल की उम्र के आसपास लोग कम मर रहे हैं। इसके मुताबिक जब इंसान एक सौ दस साल की उम्र तक पहुंचता है तो उसके अगले साल तक मरने के चांस पचास फीसदी तक हो जाते हैं। इसका मतलब है कि इंसान की ऊपरी उम्र सीमा एक सौ तीस से एक सौ अस्सी साल की संभव है। उत्तर कोरिया ने एक सप्ताह के भीतर दूसरी बार बैलिस्टिक मिसाइल का टेस्ट किया है, जिससे जापान और दक्षिण कोरिया की चिंता बढ़ गई है। साउथ कोरिया की सेना और जापान के तटरक्षक बल ने कहा कि उत्तर कोरिया द्वारा फिर से मिसाइल दागी गई। यह मिसाइल जापान के विशेष आर्थिक क्षेत्र के बाहर गिरी। किम जोंग उनके सेना से और अधिक सैन्य प्रगति करने का आग्रह करने के एक सप्ताह से भी कम समय में स्पष्ट रूप से यह दूसरी बार परीक्षण किया गया। वहीं दूसरी ओर दक्षिण कोरिया की सेना ने भी बिना विस्तार पूर्वक जानकारी देते हुए ऐसी ही एक अनाम योजना पर काम शुरू कर दिया है। परमाणु हथियार से लैस उत्तर कोरिया द्वारा किए गए परीक्षण ने नेता किम जोंग उन के नए साल के संकल्प को रेखांकित किया है, जिसमें उन्होंने दक्षिण कोरिया और संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ रुकी हुई बातचीत के बीच अस्थिर अंतर्राष्ट्रीय स्थिति का मुकाबला करने के लिए सेना को मजबूत करने की बात कही थी। याद रहे कि पिछले हफ्ते उत्तर कोरिया ने कहा था कि उसने एक हाइपरसोनिक मिसाइल दागी थी, जिसने एक लक्ष्य को सफलतापूर्वक भेद दिया। इस बीच जापान के प्रधानमंत्री फुमियो किशिदा ने कहा कि हमें यह वास्तव में खेदजनक लगता है कि उत्तर कोरिया ने पिछले साल से मिसाइलें दागना जारी रखा है। चीनी कंपनियों की मुसीबत आने वाले दिनों में बढ़ सकती है। दरअसल भारत की कई जांच एजेंसियां चीनी टेक कंपनियों के खिलाफ जांच कर रही है। बता दें कि मौजूदा वक्त में भारत के मोबाइल फोन मार्केट में चीनी कंपनियों जैसे श्याओमी, ओप्पो और वीवो का दबदबा है। यह चीनी टेक कंपनियां भारत में अरबों रुपए की कमाई कर रही है, लेकिन टैक्स देने मामले में चीनी कंपनियां फिसड्डी साबित हैं। अब सरकार ने कंपनियों के गोरख धंधे को उजागर करने के लिए जांच शुरू कर दी है। यह जांच कई एजेंसियां कर रही हैं। हाल ही में विभिन्न एजेंसियों ने चीनी फोन कंपनियों के ठिकानों पर छापेमारी की थी। इसमें आयकर विभाग और डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस भी थे।
दरअसल इन कंपनियों ने आय के बारे में न केवल जानकारी छपाई बल्कि टैक्स से बचने के लिए अपने लाभ की जानकारी भी नहीं दी। इतना ही नहीं, घरेलू इंडस्ट्री को तबाह करने के लिए अपने दबदबे का इस्तेमाल किया। इन कंपनियों पर कल पुर्जों को लेने और प्रोडक्ट के डिस्ट्रीब्यूशन में पारदर्शिता नहीं बरतने का भी आरोप है। कहा तो ये भी जा रहा है कि भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग भी इस जांच प्रक्रिया में शामिल हो सकता है। इसकी वजह यह है कि इन कंपनियों पर अपने प्रभुत्व का फायदा उठाने और प्रतिबंधित व्यापार व्यवहार अपनाने का आरोप है। दस जनवरी को विश्व हिंदू दिवस पर वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर के निदेशक ने भारत के स्थायी प्रतिनिधि मंडल को यह सूचित किया कि वह यूनेस्को की वेबसाइट पर भारत के विश्व धरोहर स्थलों के हिंदी विवरण प्रकाशित करेगा। भारत की मातृभाषा हिंदी है, करोड़ों लोग इसे बोलते और समझते हैं। वहीं भारत के बाहर भी जो लोग विदेशों में रहते हैं उनमें से अधिकांश लोग हिंदी का ही प्रयोग करते हैं। यही नहीं, बहुत से ऐसे विदेशी भी हैं जो हिंदी भाषा का प्रयोग करते हैं। यदि दुनिया की भाषाओं में बोलने वालों की संख्या के आधार पर बात की जाए तो हिंदी भाषा तीसरे स्थान पर आती है। बता दें कि पेरिस में भारत के स्थायी प्रतिनिधिमंडल ने दस जनवरी दो हज़ार बाईस को विश्व हिंदी दिवस पर वर्चुअल उत्सव का आयोजन किया था। इस दौरान विदेश और संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने विश्व हिंदी पर एक वीडियो संदेश जारी किया, जिसमें उन्होंने हिंदी के महत्व पर जोर दिया। यूनेस्को में भारत के राजदूत स्थायी प्रतिनिधि विशाल वी शर्मा ने भी भारत की आज़ादी के पिछले पचहत्तर वर्षों के दौरान हिंदी के प्राप्त प्रमुख बिंदुओं पर प्रकाश डाला है। इस समारोह के लिए प्रतिनिधिमंडल को इस अवसर पर शिक्षा, संस्कृति, संचार, सामाजिक और मानव विज्ञान और सूचना के सहायक महानिदेशक और अंतर सरकारी समुद्र विज्ञान के कार्यकारी सचिव से शॉर्ट वीडियो प्राप्त हुए।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।